मैं बनाता हूँ वीडियो विदाउट माइक, कर दो तुम इस वीडियो को सबसे पहले like. Thank you thank you thank you. पता है बहुत ही घटिया शायरी बोली, लेकिन शिवम से तो अच्छी ही थी। Hello everyone, welcome back to my channel superstar Prince. और आज के वीडियो हम लोग बात करेंगे Splitsvilla 13 के Episode 6 के बारे में, जो कि एयर हो चुका है voot select पे और मैंने एपिसोड देख लिया है। तो इस एपिसोड में हमें डोम सेशन देखने मिले, काफ़ी सारे फाइट्स भी देखने मिले। तो क्या मेरा ख्याल है इस एपिसोड के बारे में, ये जानने के लिए इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिए और किस पॉइंट पे वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमें एपिसोड के स्टार्ट में देखने मिलता है कि सभी कंटेस्टेंट विला वापस आते हैं अपने टास्क से, और उसके बाद फिर विला में आते ही रिया और शिवम आपस में लड़ने लगते हैं और ये दोनों पता नहीं है एक दूसरे को बहुत ही गंदा गंदा बोल रहे हैं लड़ाई में, और पता नहीं इनका क्या होगा। फिर आगे हम लोग देखते हैं वोमेश और केविन की यहाँ पर फ्रेंडशिप बिल्कुल टूट गई थी, क्योंकि केविन ने डायरेक्ट मुंह पे बोल दिया वोमेश को कि अब वो उसका दोस्त नहीं है जब तक वो यहाँ Splitsvilla में वो लोग हैं। तो यहीं पे अब इन लोगों की दोस्ती ख़त्म हो गई। अब यहाँ पे फिर यहाँ पे सभी कंटेस्टेंट फिर डोम सेशन के लिए डोम सेशन में जाते हैं, डोम में जाते हैं, और जहाँ पे हमें फिर से एक बार लड़ाई देखने मिलती है शिवम और रिया के बीच। और ये शिवम पता नहीं क्या कर रहा है बंदा, बार बार रिया को रुला रहा है और पता नहीं, एक तो खुद धोखा दिया पहले उसने, पहले उसे लॉकेट वॉकेट पहनाया, ऐसे ऐसे वादे किए, उसके फिर बाद में धोखा दे दिया। इसमें मुझे पूरी गलती शिवम की लग रही है, रिया की कोई गलती नहीं मुझे लग रही है यहाँ पे। और उसका फिर हम लोग देखते हैं कि ऑरेकल कपल सिलेक्शन होता है कि कौन आखिर इस बार ऑरेकल के पास जाएगा आइडियल मैच बनने के लिए। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि सभी कंटेस्टेंट अपने अपने लिए जोड़ीदार चुन रहे होते हैं और यहीं पे वोमेश आरुषि को चुन लेते हैं। तो इसी के चलते यहाँ पे भूमिका और वोमेश के बीच फिर से लड़ाई हो जाती है और भूमिका इस लड़ाई में रोने लगती है। अब फिर हमें आजमा और निकिता की फाइट देखने मिलती है। यहाँ पर आजमा निकिता को कुछ बोल रही है, निकिता आजमा को कुछ बोल रही है, मतलब यहाँ पे आपस में कैट फाइट हो रही है इन लोगों की। फिर सभी कंटेस्टेंट वोट देते हैं कि आखिर कौन जाएगा ऑरेकल के पास आइडियल मैच बनने के लिए। तो यहाँ पर केविन और कैट पहले ही बोल देते हैं कि उन्हें कोई वोट ना दे, क्योंकि वो नहीं जाना चाहते इस बार ऑरेकल के पास, वो किसी और को मौका देना चाहते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी दोनों की तरफ से। तो इसका फिर वोटिंग हुई, उसका सबसे ज़्यादा वोट है निखिल और पलक को, और वो दोनों जाने वाले थे ऑरेकल के पास। और यहाँ मैं दिल से चाहता था कि वो दोनों बन जाए आइडियल मैच, क्योंकि वो मुझे सबसे बेस्ट लग रहा है। निखिल और पलक की जोड़ी मुझे मेरी फेवरेट थी इस सीज़न। निखिल जिसका डर था वही हुआ, जैस, जैसा मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था वैसा ही हुआ, और Nikhil Pallak ideal match नहीं बन पाए। पता नहीं आइडियल मैच का सिस्टम कैसे काम करता है, मुझे तो बहुत बेकार लगता है सिस्टम, क्योंकि वो दोनों आइडियल मैच बनना ही चाहिए था, निखिल वो दोनों नहीं बन पाए। एज ए कॉन्सिक्वेंस पलक को भी गोल्डन विला से जाना पड़ा और वो सिल्वर विला चले गए, और निखिल गोल्डन विला में अकेले रह गए थे, इसलिए उन्हें एक कपल चुनना था अपने लिए। तो यहाँ पे अवंतिका को उन्होंने चुन लिया और अवंतिका आ गई गो, गोल्ड विला में, जो कि पलक की सबसे बड़ी दुश्मन थी। उसके बाद मुझे पलक के लिए काफ़ी बुरा लग रहा था, वो रो रही थी तब।
और इस एपिसोड में मुझे अवंतिका बहुत ही नेगेटिव लगी, क्योंकि वो गैरी को बीच में ताना मार रहे थे जब उन्होंने उनके लिए पिच नहीं किया था, जबकि गैरी को पता था कि केविन उन्हें आउट नहीं करेंगे, डंप नहीं करेंगे, फिर भी वो ताना मार रही थी गैरी को। मतलब गैरी इतने भोले भाले हैं तो उन्हें ताना मार रही है अवंतिका, ये अच्छी बात नहीं मुझे लगी अवंतिका की तरफ से। तो उसके बाद फिर हम लोग देखते हैं कि श्वेता और आजमा डंप हो जाती है, वो दोनों को कोई भी मैच नहीं मिलता है अपना, इसलिए उन लोगों का Splitsvilla 13 का सफ़र यहीं पे ख़त्म हो जाता है। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि श्वेता और आजमा आउट हो गई, ऐसा ही हुआ और श्वेता आजमा शो से बाहर हो गई। उसके बाद यहाँ पर फिर डोम सेशन ख़त्म होता है और सभी कंटेस्टेंट विला में वापस जाते हैं और वहाँ पर फिर पलक जाते ही रो रही थी और वहाँ पर एक बहुत ही अच्छा मोमेंट देखने मिलता है जब निखिल पलक को वादा करते हैं कि वो किसी के साथ और कनेक्शन बना ही नहीं सकते, जैसा कनेक्शन उनसे पलक के साथ है, दिल का कनेक्शन जो उनका और पलक का है वो किसी और से वो बना ही नहीं सकेंगे। फिर हम लोग देखते हैं दो महाबेवकूफ़ ऑफ Splitsvilla 13 रिया और शिवम को एक बार फिर वो दोनों आपस में टीम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये रिया जाके माफ़ी मांग रही है शिवम से, शिवम अपनी शायरियाँ ठोकर ले जा रहे हैं बात बात पे। मतलब क्या हो रहा है ये इनका, मुझे मेरा I am still confuse क्या ये दोनों सोचते हैं। उसके बाद फिर हम लोग देखने मिलते हैं निखिल चिनप्पा की entry. Yo man, everybody's favourite Nikhil Chinappa आ जाते हैं यहाँ पे Splitsvilla 13 में और उनकी एंट्री होती है और वो अकेले नहीं आते, वो अपने साथ दो वाइल्ड कार्ड एंट्री भी लेके आते हैं। जैसे मैंने कहा था वाइल्ड विला के विनर्स सपना मालिक और देवाशीष की यहाँ पे एंट्री होती है फ्रॉम वाइल्ड विला। वो लोग वाइल्ड विला जीत के आए हैं जैसे मैंने कहा था। और यही हुआ पूरे एपिसोड में। एपिसोड यहीं पे एंड हो जाता है। ये एपिसोड काफ़ी अच्छा खासा था। मैं इस एपिसोड देता हूँ सेवन आउट ऑफ टेन। और इस एपिसोड की स्टार परफॉर्मर थी अवंतिका, वैसे मुझे पसंद नहीं है एपिसोड में वो निखिल, क्योंकि वो उन्हें गोल्डन विला में जाने का मौका मिल गया इसलिए वो स्टार परफॉर्मर इस एपिसोड की थी। तो यही था इस वीडियो में। वीडियो अच्छे लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और भी Splitsvilla 13 रिलेटेड वीडियो के लिए।